हेलो बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं संगीतानुरागी सुबन्ना। यह पाठ कन्नड़ भाषा के प्रख्यात साहित्यकार वेंकटेश अयंगार द्वारा रचित उपन्यास के अनुवाद से लिया गया है और इसका अनुवाद किया है वेंकटेश शर्मा ने। इसमें एक छोटा सा बच्चा है जिसकी संगीत में रुचि है और वो पौराणिक शास्त्री का पुत्र है। यानी कि उसके पिता पुराण का प्रवचन करते थे, इसलिए उनके पिता को पौराणिक शास्त्री भी कहा जाता है। तो बच्चे के बचपन से ही समझ आना शुरू होता है कि उसकी अभिरुचि किसमें, तो उसकी रुचि छुपाए नहीं छुपती। तो ऐसे ही इस बच्चे की रुचि संगीत में है और आगे चलकर यह महान संगीतकार बनता है। तो ये जो प्रस्तुत अंश है इसमें उसके बचपन की घटना वर्णित। तो आओ पढ़ते हैं संगीतानुरागी सुबन्ना। सुबन्नस्य संगीते यह सहज अभिलाषा आसीत्। सुबन्ना के संगीत में जो सहज अभिलाषा थी, सुबन्ना की संगीत में जो सहज रुचि थी, स एकदा वह एक बार राजभवने संवृत्या संगत्या, राजभवन में होने वाली संगति से पुनर् अधिकम दृढ़ी बभूव, पुनः अधिक दृढ़ हो गई, मजबूत हो गई। एक बार राजभवन में जब वो गए तो वहां पर एक कार्यक्रम हुआ, जिस संगीत कार्यक्रम, जिसकी वजह से उनकी वो अभिलाषा और अधिक परिपक्व हो गई, मजबूत हो गई। बेटा संधियां साथ साथ लिखी हुई है, पढ़ाते हुए करती जाऊंगी, लेकिन एक चीज का ध्यान रखो। जैसे मैंने यहाँ लिख दिया, ये र को विसर्ग हो रहा है, यहाँ मैंने लिख दिया प जमा आ, इसका मतलब है प्रवचनम जमा आरंभमान, क्योंकि संधि का क्या नियम होता है, उत्तर पद का लास्ट शब्द और पूर्व पद का पहला शब्द, तो इस सभी संधियों में यही है, तो और कोई चेंज होता ही नहीं है, तो इसलिए मैंने पूरे पूरे शब्द नहीं लिखे, फिर गिच पिच बन जाती है ना। एकस्मिन दिने, एक दिन, ये विशेषण विशेष है, एकस्मिन दिने, ये दिले, दिल कैसा है, एक, तो दिले विशेष्य और एकस्मिन विशेषण। एक दिन पुत्रेण साकम, पुत्र के साथ, साकम के योग में तृतीया, तो एक दिन पुत्र के साथ पुराणिक शास्त्री, पुराणिक शास्त्री राजभवनम एते, राजभवन आकर तत्र अंतःपुर स्त्री जन समक्षे, वहां अंतःपुर की स्त्री जनों के समक्ष पुराण प्रवचनम आरंभ माना, पुराणों का प्रवचन शुरू करते हुए आदौ, उससे पहले, मतलब पुराणों का प्रवचन शुरू करने से पहले स्वपुत्रेण, अपने पुत्र से शुक्लांबर धरम इत्यादि श्लोकम, शुक्लांबर धर इत्यादि श्लोक को गाप्यामास गवाया। तो एक दिन क्या हुआ, पिता पुराणिक शास्त्री पुत्र के साथ आए, पुत्र सुमन्ना के साथ राजभवन में आए और जब वो पुराणों के प्रवचन का प्रारंभ करने वाले थे तो उन्होंने अपने पुत्र से कहा कि वो पहले शुक्लांबर धर गाए और तो उन्होंने अपने पुत्र से शुक्लांबर धर्म गवाया, यानी कि गणेश की स्तुति गवाई। तो इसमें आरंभ माना आज रब जमा शालच, शालच प्रत्यय इसमें। तो ततः श्रुत्वा यह सुनकर सर्वे पर्यानंदन सभी आनंदित हुए। तत् किंचित काल अनंतरम तत्र समागतो राजा सब उपविश्य पुराणम आकर्णयति स्म। अब कुछ समय के बाद तत्र समागतो राजा, वहां आए हुए राजा, राजा कैसे है? आए हुए। तो ये भी विशेषण विशेष हो गया। सम जमा आ जमा गम जमा त। तो वहां आए हुए राजा सब उपविश्य बैठकर पुराणम आकर्णयति स्म, पुराण को सुनते थे। तो कुछ समय बाद क्या हुआ, वह राजा आए और वो भी पुराण को सुन रहे थे। तो सल जमा उप जमा विष जमा ल्यप, ल्यप प्रत्यय यहाँ पर। तो अस्मिन् वाक्ये क्रियापदं किम्? आकर्णयति स्म। आकर्णयति स्म इति क्रियापदस्य कर्तृपदं किं? राजा। कर्ता कौन है? राजा। कर्ता और क्रिया कैसे देखते हैं आप? जैसे मैंने बोला वह बालक पुस्तक पढ़ता है, तो बालक क्या कर रहा है? पुस्तक पढ़ रहा है। तो पुस्तक पढ़ना है क्रिया, ठीक। कौन पढ़ रहा है? बालक। तो बालक है कर्ता। तो इसी में पुराण सुनते थे, कौन सुनते थे? राजा। तो सुनते थे यानी कि क्रिया, कौन सुन रहे हैं? राजा। तो ये कर्ता। पितु पार्श्वे उपविष्टः, पिता के पास, पार्श्वे पास, दूरे का विलोम शब्द पार्श्वे, पिता के पास उपविष्ट बैठे हुए, उप जमा विष जमा त, बैठे हुए सुबल्ला, सुबल्ला पुराण प्रवचनम कौतूहलेन शृण्वन् एव, पुराण के प्रवचन को हैरानी से सुनते हुए, जिज्ञासावत सुनते हुए ही मध्य महाराजम अभी बीच बीच में महाराज की तरफ सविस्मयम विस्मयेन सहितम, विस्मय से हैरानी के साथ पश्यति स्म देखते थे। तो पिता के पास बैठे हुए थे सुमल्ला, पुराण प्रवचन को कौतूहल से सुन रहे थे और साथ ही साथ महाराजा की तरफ हैरानी से देख भी रहे थे। महाराज से सुंदरम मुख, महाराज का सुंदर मुख, मुख कैसा है? सुंदर। विशेषण विशेषण। मुखे बृहत तिलक अलंकारा, और मुख पर यानी कि माथे पर बहुत बड़ा तिलक लगा हुआ था। तत्रापि विशालस्य गण्डस्थलस्य शोभावहं शमर्षु कूर्चम इत्यादि सर्वमपि तस्य विस्मय कारणम आसीत्। और वहां भी विशाल गंडस्थल से विशाल मुख पर, विशाल कपोलों पर शोभावह, शोभा को बढ़ाने वाली शमर्षु कूर्चम, शमर्षु च कूर्चम च, यानी कि दाढ़ी और मूछ इत्यादि सर्वमपि, इत्यादि सभी तस्य विस्मय कारणम आसीत्, उसकी हैरानी के कारण थे। किसकी हैरानी के कारण थे? बालक की। तो ये तस्य पद किसके लिए आए? बालक के लिए, यानी कि बालक आए। तो क्या था? महाराज का मुख बहुत सुंदर था, उस पर तिलक लगा हुआ था, उसके ऊपर उनकी दाढ़ी और मूछ भी थी, तो वो बच्चे को बहुत हैरान कर रही थी। राजा भी तब बालकम, राजा ने भी उस बालक को द्वित्रिवारम अभिवीक्ष्य, दो तीन बार देखकर चतुरो यम बालः, यह बालक चतुर है, इति अमन्यत, ऐसा माना। चतुर जमा अयम। तो राजा ने क्या माना उस बच्चे को देखकर कि यह बालक चतुर है। किसने माना? राजा ने। एवं अवसिते पुराणे, इस प्रकार अवसिते खत्म होने पर, क्या खत्म होने पर? पुराणे। इस प्रकार पुराण खत्म होने पर राजा शास्त्रिणम उद्देश्य, राजा ने शास्त्री को उद्देशित कर, वो ऐसा बाला भवत कुमारा के, यह यह बालक कुमार आपका है, इति अपृच्छत, ऐसा पूछा। आप महाप्रभु, हाँ महाप्रभु, इति शास्त्री प्रति उवाच, ऐसा शास्त्री ने उत्तर दिया। इसमें भी इको ही आए तो प्रति जमा उवाच, तो ऐसा शास्त्री ने उत्तर दिया। विस्मय पूर्वक राजा बालम संबोध्य, विस्मय पूर्वक राजा ने बच्चे को संबोधित कर, अरे वत्स किम भवान अपि, क्या आप भी पिता के समान पुराण का प्रवचन करोगे? पुराण से प्रवचनम, पुराण प्रवचनम। तो तो पुनः विस्मय पूर्वकम राजा बालम संबोध्य किमपृच्छत्? सः पृच्छत्, अये वत्स किं भवानपि पितृवत् पुराण प्रवचनं करिष्यति इति पर्यपृच्छत्, ऐसा पूछा। तदा स बाला, तब उस बालक ने, अहं पुराण प्रवचनं न करोमि, मैं पुराण प्रवचन नहीं करता हूँ। संगीतम गायामि इति व्याहरत, संगीत गाता हूँ ऐसा कहा। तो क्या हुआ? तो बच्चे से जब राजा ने पूछा क्या आप भी पिता की भांति पुराण का प्रवचन करेंगे, तो बच्चे ने कहा नहीं, मैं तो संगीत गाता हूँ। तदा राजा आह, तब राजा ने कहा तो ठीक है, तर्हि एकम गानम शृणुमः तावत्, तो एक गाना तब तक सुनते हैं, इति अवदत्, ऐसा कहा। तो।
गायामी जमा इति एकम गालम, गाल की गाल कैसा है? एक, तो एकम विशेषण और गालम विशेष्य। गाल की विशेषता बताइए ना एक, जिसकी विशेषता बताई जाए वो विशेष्य और जिससे बताई जाए वो विशेषण। तो शृणुमः जमा तावत, आधे स को विसर्ग, ई को य। अनुपदम एव सुबल्लः श्री राघव दशरथ आत्मजम इत्यादि श्लोकम संगीत मार्गेण अश्रावयत। तत्काल ही सुबल्ला ने श्री राघव दशरथ आत्मजम इत्यादि श्लोक को संगीत के मार्ग से अश्रावयत सुनाया। तो फिर तत्कालीन सुबल्ला ने क्या किया? श्री राघव दशरथ आत्मजम इत्यादि श्लोक संगीत के मार्ग से यानी कि वाद्य यंत्रों के साथ सुनाया। तद अंते, तत् जमा अंते, उसके बाद अंत में पुनः स, पुनः उसने क्या कहा? कस्तूरी तिलकम इत्यादि श्लोकों अपि, कस्तूरी तिलकम इत्यादि श्लोक भी मम कंठस्थो अस्ति इति अगदत, मुझे याद है ऐसा उसने कहा। पुनः उसने कस्तूरी तिलक इत्यादि श्लोक भी मुझे याद है ऐसा उसने कहा। महाराजस्य बहु संतोषो अभवत्, बहु संतोषः, संतोष कितना है? बहु। तो महाराज को बहुत संतोष हुआ। तो अस्मिन् वाक्ये क्रियापदं किम्? अभवत्। कर्तृपदं च किम्? महाराजस्य। एवं परितुष्टो राजा, इस प्रकार परितुष्ट होने पर, राजा के संतुष्ट होने पर पारितोषिक त्वेन बालाय, इनाम के रूप में बच्चे के लिए सतांबूलम उत्तरीय वस्त्रम दत्त्वा, तांबूल सहितम उत्तरीय वस्त्रम यानी पाल सहित उत्तरीय वस्त्र को देकर, बच्चे पुराने जमाने में जब भी किसी का सम्मान किया जाता था तो उसे पाल सहित उत्तरीय वस्त्र दिया जाता था। पाल तो तुम्हें पता है क्या होता है, उत्तरीय वस्त्र बच्चे एक दुशाला होता है जो राजाओं ने ओढ़ा हुआ होता है। तो पाल सहित उत्तरीय वस्त्र देकर, हे वत्स, हे पुत्र, त्वं मेधावी असि, तुम मेधावी हो, सुष्ठु संगीतम शिक्षित्वा, अच्छी तरह से संगीत को सीखकर, सम्यक गातुम, अच्छी तरह से गाने का भवान अभ्यस्तु, आप अभ्यास कीजिए। इतो अपि अधिकम, और इससे भी अधिक पारितोषिकम भवते वयं दास्यामः, पुरस्कार आपके लिए हम दे देंगे। इति बालकम उक्त्वा, ऐसा बालक को कहकर पुनः च, और पुनः शास्त्रिणम उद्दिश्य, शास्त्री जी को उद्देशित कर, भो शास्त्रिण, अरे शास्त्री जी, कुमारो चतुरः अस्ति, कुमार चतुर है, शिक्षणम सम्यक क्रियताम, इसकी शिक्षा दीक्षा का प्रबंध अच्छी तरह से करें। प्रायः महाकुशलो भविष्यति इति अशंसत, तो मुझे उम्मीद है यह बच्चा बहुत ही निपुण होगा, ऐसा कहा। तद अनंतरम शास्त्री च, उसके बाद शास्त्री जी पुत्रश्च और अपने पुत्र के साथ स्वगृहाय सब न्यवर्तेताम, उसके बाद वह शास्त्री जी अपने पुत्र के साथ घर के लिए चले गए, लौट गए। ये है बच्चों व्याकरण, पेज नंबर वन, उसके बाद पेज नंबर टू, ये भी व्याकरण है, और एक पेज नंबर थ्री है, वो भी अभी दिखा रही हूँ। ये पेज नंबर थ्री है, तो आप यहाँ से बच्चों व्याकरण कर सकते हैं। तो अगले वीडियो में हम देखेंगे पठित अवबोधनम। आज के लिए इतना ही।